Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने एक बार फिर कांग्रेस सहित कई विपक्षी दलों पर निशाना साधा है। साथ ही उन्होंने ये भी साफ किया है कि बिहार में महागठबंधन में कोई भी तनाव नहीं है। साथ ही उन्होंने ये भी स्पष्ट किया कि 2019 में मैं विपक्ष का PM पद का दावेदार नहीं हूं, लेकिन कांग्रेस को एक एजेंडा तय करना चाहिए। नीतीश ने साफ किया कि हमारा असल उद्देश्य वादों को लागू करना है, उन्हें प्रधानमंत्री पद की कोई लालसा नहीं है। बिहार के महागठबंधन में कलह की खबरों के बीच राज्य के सीएम nitish kumar ने सोमवार को खुलकर अपनी बात रखी। नीतीश ने महागठबंधन के भविष्य, राष्ट्रपति चुनाव, लालू की रैली में शामिल होने की अटकलों समेत विभिन्न मुद्दों पर अपनी राय रखी। हालाँकि इस दौरान कांग्रेस के प्रति उनकी बेरुखी एक बार फिर सामने आई और उन्होंने पार्टी की नीतियों पर सवाल खड़े किए। राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए उम्मीदवार रामनाथ कोविंद का समर्थन करने के बाद कांग्रेस के निशाने पर आए नीतीश ने रविवार को पार्टी पर जोरदार पलटवार किया था। नीतीश ने कहा था, हम आंख मूंद कर किसी का पिछलग्गू नहीं बनेंगे, जो होना होगा वो होकर रहेगा। हमारा एक सिद्धांत है, हमारा सिद्धांत अटल है। उन्होंने कहा कि हमने राहुल गांधी से कहा था कि कांग्रेस एक बड़ी पार्टी है, पहल करें, एजेंडा तय करें। सिर्फ एकता की बात करने से काम नहीं चलता। राष्ट्रीय स्तर पर सिर्फ गठबंधन बनाने से कुछ नहीं होगा। साझा मोर्चे से पहले वैकल्पिक एजेंडा तय हो। उन्होंने ये भी कहा कि 2019 में मैं विपक्ष का PM पद का दावेदार नहीं हूं, लेकिन कांग्रेस को एक एजेंडा तय करना चाहिए। नीतीश ने साफ किया कि हमारा असल उद्देश्य वादों को लागू करना है, उन्हें प्रधानमंत्री पद की कोई लालसा नहीं है। उन्होंने कहा कि सत्ता पक्ष के किए कामों पर प्रतिक्रिया दें, लेकिन उससे ज्यादा वक्त वैकल्पिक एजेंडा बनाने पर देना होगा। जहां तक राष्ट्रपति चुनाव की बात है तो अलग-अलग पार्टी के अलग-अलग विचार होते हैं। हमारा विचार उनसे अलग था। कांग्रेस पर हमला बोलते हुए उन्होंने आगे कहा कि राष्ट्रपति चुनाव के मामले को इस कदर तूल दिया गया कि किसानों का मुद्दा पीछे छूट गया। इस मुद्दे को पीछे नहीं छूटना चाहिए था। nitish kumar ने मौजूदा राजनीतिक परिदृश्य में PM Narendra Modi और सत्ताधारी बीजेपी से निपटने के लिए कांग्रेस की अगुवाई वाले विपक्ष की रणनीति और उनकी राजनीति पर गंभीर सवाल खड़े किए। नीतीश ने कहा कि अगर 2019 में आम चुनाव में गंभीरतापूर्वक मुकाबला करना है तो रणनीति में पूरी तरह से बदलाव करना होगा। उन्होंने कहा कि अभी कांग्रेस का ज्यादा जोर प्रतिक्रिया वाली राजनीति पर है, जबकि देश को वैकल्पिक विचारधारा की जरूरत है। nitish kumar के मुताबिक विपक्ष को न सिर्फ असली मुद्दों को उठाना चाहिए, बल्कि उस पर अपनी राय और विजन भी पेश करना होगा। जीएसटी की हिमायत पर उन्होंने कहा कि इस पर यूपीए के समय से काम हो रहा है, हम पहले से ही उसकी हिमायत करते रहे हैं। एक टैक्स से इस व्यवस्था को चलाना आसान होगा, इससे टैक्स चोरों पर लगाम लगेगी, हम इसके पक्ष में हैं।